जै मातादी दोस्तों क्यासे हैं आप सबका हमारे चैनल पंडित क्यान में स्वागत है कववे देते हैं धन के और मृत्यू के संके अगर ध्यान दिया तो मिलेगा खजाना आए जान लेते हैं इसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगे कुछ विशेश बाते काक तंतर से या यमदेव के कृपा प्राप्त करनी होती है तब कववे से ही जुड़े हुए उपाय किये जाते हैं यानि कि कववे को ही खाना खिलाने के लिए कहा जाता है क्योंकि यही वह पक्षी है जो संकेत देता है आपको जीवन में होने वाले घटनाओं के बारे में लेकिन काफी ल रता देखा होगा कि बहुत से लोगे कोवे के लिए अपने चफे खाना दो डालते हैं लेकिन एक बहो 2 अगधा कोवे के गहाना खाता ही और यही कोववे उन लोगों के घर में जाकर बैठता है जहां उन्हें कोए भी खाना नहीं डालता है लेकिन इसके बाउजुद यह वारोज आपके छट पर आता है और एक नहीं गव्वे रोजाते हैं तो इसे प्रकार यह संकेत भी देता है हπάली बात का जो मैं आपको आज बताऊंगे कि कि प्रकार आप उसके संकीतों को समझ कर पहचान सकते हैं और अपने साथ होने वाली बातों को पहले ही जान सकते हैं अगर आपका कोई कारे है अटका हुआ है आप उसके लिए बहुत ही जादा मेहनत कर रहे हैं और आपको अचानक से कववे को देखते हैं जिसकी चोच में कोई वहीं अगर आपको कववा किसी काय के ऊपर बैठा वह दिखता है तो ये संकेत होता है कि जिस वेक्ति से आपकी लड़ाई हुई है उससे अब आपके दुश्मनी खत्म होने वाली है अगर आपको कभी भी कववा दिखता है खाना खाते हुए और अपने पैर से अपने सिर को खुजाते हुए दिखता है तो यह संकेत है कि आपके सभी कार्य पूरे होने वाले हैं और आपको अपने मित्रों से भी काफे मिल सकता है इसलिए ऐसे संकेतों को कभी भी खाली ना जाने दे उनका भरपूर लाव उठाए अगर आप इन संकेतों को देखकर समझ चाते हैं तो आपने कारे को पूरा करने की कोशिश जरूर करें वो निश्चिती सफल होंगे अगर आपको दो कव्वे आपस में लड़ते ह दिखाई देते हैं तो यह बहुत ही औशुब संकेत होता है इसका मतलब होता है कि आपको घोर कश्ट होने की संभावना हो जुकी है या फिर आपके आस पास कहीं भी कोई व्यक्ति जो आपसे जुड़े हुए हैं उनके साथ कोई ना कोई घटना होने वाले हैं अगर किसी पर कवव कुछ चीज घिरा देता है तो इसका मतलब है उसके जीवन में शनी के दुष्प्रभाव शुरू होने वाले हैं और उसे बहुत ही संभलकर रहना है नहीं तो वह किसी भी बड़ी परिशानी में फस सकता है आपने काफी बार देखा होगा कि काफी लोग जब उड़ाने लगते हैं क्योंकि यह बहुत ही वशुब शंकेत होता है अगर बहुत सारे कववे बैट आपस में बहुत जादा आवाज करने लग जाते हैं तो इसका मतलब है कि आपको धन्हानी हो सकती है आपको कश्टों का सामना करना पड़ सकता है ऐसे संकेत के स्थिति मि पर आपको बिल्कुल समभल कर रहना चाहिए और किसी से भी बाद विवाद में नहीं उलजना चाहिए इन संकेतों को अगर आप समझ कर अपने जीवन में उतारते हैं और इनका फायदा उठाते हैं तो निश्ची थी आपके जीवन से परिशानिय कम होती है और आपको योग बन रहे हैं और कहीं से भी आपको धन प्राप्त हो सकता है तो इसी प्रकार ये काफी संकेत देता है जिससे के बारे में काफी लोग जानना भी चाहते थे इसलिए मैंने आपको ये वीडियो आज बताया है जिससे आप इन समस्याओं से छुटकारब पा सकते हैं तो कैसे आपके साथ भी हर जिज शुब शुब होने लगता है तो दोस्तों ये थी हमारे आज की वीडियो उमीद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आ आप किसी समस्या का समधान चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल पंडित यान को सब्सक्राइब करना ना भूले जै मात आदी